हेलो मित्रों, जय माता दी। मित्रों, कार्तिक पूर्णिमा सभी पूर्णिमाओं में श्रेष्ठ मानी जाती है। मित्रों, मान्यता है कि इस दिन भगवान शिव ने देवलोक पर हाहाकार मचाने वाले त्रिपुरासुर नाम के राक्षस का संहार किया था। मित्रों, उसके वध की खुशी में देवताओं ने इसी दिन दिवाली भी मनाई थी। हर साल लोग कार्तिक पूर्णिमा के दिन देव दिवाली मनाते हैं। हिंदू मान्यताओं के अनुसार इसी दिन भगवान विष्णु ने मत्स्यावतार लिया था। मित्रों, आपको आपको बताना चाहेंगे कि आज कार्तिक पूर्णिमा की कथा सुनने मात्र से ही आपको बहुत अच्छे शुभ परिणाम मिलते हैं। हजार गुना फलों की आपको प्राप्ति होती है तथा आप अपने जीवन में उन सभी खुशियों को पा सकते हो जिनकी आप कामना करते हैं। मित्रों, आपको बताना चाहेंगे कि आज कार्तिक पूर्णिमा की कथा आपके जीवन में बहुत सारी खुशियों को लेकर आएगा। मित्रों, कार्तिक पूर्णिमा की कथा आपके मंजिलों को प्राप्त करने तथा आपके सभी सफलताओं की पूर्ति करने में विशेष योगदान आज निभाएंगे। सभी देवी देवताओं की कृपा आप पर बनी रहेगी। आपके परिवार और आपके घर पर सुखी समृद्ध वातावरण रहेगा और आप दिन दुगनी रात चौगुनी तरक्की करने लगोगे। मित्रों, कार्तिक पूर्णिमा की कथा इस प्रकार है, आप ध्यान लगाकर सुनें। पौराणिक कथा के अनुसार तारकासुर नाम का एक राक्षस था। उसके तीन पुत्र थे, तारकक्ष, कमलकक्ष और विद्युन्माली। भगवान शिव के बड़े पुत्र कार्तिक ने तारकासुर का वध किया। अपने पिता की हत्या की खबर सुन तीनों पुत्र बहुत दुखी हुए। तीनों ने मिलकर ब्रह्मा जी से वरदान मांगने के लिए घोर तपस्या की। ब्रह्मा जी तीनों की तपस्या से काफी प्रसन्न हुए और बोले, मांगो, क्या वरदान मांगना चाहते हो? तीनों ने ब्रह्मा जी से अमर होने का वरदान मांग लिया, लेकिन ब्रह्मा जी ने इसके अलावा कोई दूसरा वरदान मांगने को कहा। तीनों ने फिर सोचा और इस बार ब्रह्मा जी से तीनों ने अलग नगरों का निर्माण करवाने के लिए कहा, जिसमें सभी बैठकर सारी पृथ्वी और आकाश गंगा में घूमा जा सके। एक हजार साल बाद जब हम मिले और तीनों के नगर मिलकर एक हो जाएं तो देवता तीनों नगरों को एक ही बाण से नष्ट करने की क्षमता रखता हो। मित्रों, आपको बताना चाहेंगे कि वहीं हमारी मृत्यु का कारण हो, ये ब्रह्मा जी से उन्होंने वरदान मांगा।
ऐसे में तीनों वरदान पाकर बहुत खुश हुए। ब्रह्मा जी के कहने पर मय दानव ने उनके तीन नगरों का निर्माण किया। तारकक्ष के लिए सोने का, कमला के लिए चांदी का और विद्युन्माली के लिए लोहे का नगर बनाया गया। तीनों ने मिलकर तीनों लोकों पर अपना अधिकार जमा लिया। इंद्र देवता ने तीनों राक्षसों से भयभीत हुए और भगवान शंकर की शरण में चले गए। इंद्र की बात सुन भगवान शिव ने इन दानवों का नाश करने के लिए एक दिव्य रथ का निर्माण किया। इस दिव्य रथ की हर चीज देवताओं से बनी, चंद्रमा और सूर्य से पहिए बने। इंद्र, वरुण, यम और कुबेर रथ के चाल घोड़े बने। हिमालय धनुष बना और शेषनाग पंत्या बना। मित्रों, आपको बताना चाहेंगे कि भगवान शिव खुद बाण बने और बाण की नोक पर बने अग्निदेव। इस दिव्य रथ पर सवार हुए खुद भगवान शिव। भगवानों से बने इस रथ और तीनों भाइयों के बीच भयंकर युद्ध हुआ। जैसे ही यह तीनों रथ एक सीध में आए, भगवान शिव ने बाण छोड़े, तीनों को नाश कर दिया। इसी वध के बाद भगवान शिव को त्रिपुरारी कहा जाने लगा। यह वध कार्तिक मास की पूर्णिमा तिथि को हुआ था, इसलिए इस दिन को त्रिपुरी पूर्णिमा नाम से भी जाना जाने लगा। तो मित्रों, ये थी kartik purnima की विशेष कथा, जिसको सुनने मात्र से ही आपके जितने भी कष्ट हैं, रोग हैं, दोष हैं, वो सारे के सारे दूर हो जाते हैं। बोलिए प्रेम से भगवान भोलेनाथ की जय। कमेंट बॉक्स में जरूर लिख दीजिएगा, भगवान आपकी सारी मनोकामनाओं को पूर्ण करेंगे।